Hello friends, welcome to my channel. So आज के लेक्चर में हम द्रव्य वर्गीकरण देखेंगे, ठीक है। इसके पहले लेक्चर्स में हमने द्रव्य जो है उसके बारे में देखे, उसकी डेफिनेशन देखे, सप्त पदार्थ में कौन-कौन सी चीज़ आती है वो जब सभी चीज़ हमने देख चुके हैं, ठीक है। और हमने द्रव्य का जो क्लासिफिकेशन है वह भी देख चुके हैं, ओके। उसमें सबसे पहला जो था चेतन अचेतन भेद से द्रव्य का वर्गीकरण, वो भी हमने देखे, और कार्यकारण भेद से द्रव्य का वर्गीकरण वो भी हमने देख चुके हैं। तो आज के हम लेक्चर में क्या देखेंगे, उत्पत्ति भेद से द्रव्य का वर्गीकरण और योनि भेद से द्रव्य का वर्गीकरण और प्रयोग भेद से द्रव्य का वर्गीकरण, ओके। तो सबसे पहला क्या है, उत्पत्ति भेद से द्रव्य का वर्गीकरण, ठीक है। उत्पत्ति भेद से द्रव्य का वर्गीकरण ये हम आज देखेंगे, ठीक है, ओके। तो उत्पत्ति भेद है ना, तो द्रव्य जो है उसकी उत्पत्ति कैसे हुई है, है ना, उसके अकॉर्डिंग हम उसका वर्गीकरण देखेंगे, ओके। तो सबसे पहली बात तो सभी द्रव्यों की हमारे सृष्टि में जो उत्पत्ति है वह महाभूत से होती है, लेकिन जो महाभूत है उसमें भी उनमें कोई ना कोई महाभूत का अधिक्य होने से उस द्रव्य की उत्पत्ति होती है, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग ही यहाँ पर बताया है कि उत्पत्ति भेद से द्रव्य का वर्गीकरण, जैसे कि जो पांच महाभूत हमारे इसमें है, ठीक है। तो जैसे पार्थिव, आप्य, तेजस, वायवीय और आकाशीय, ठीक है। तो ये जो द्रव्य जो है ये अपने अपने महाभूत के अधिक्य से ये द्रव्य जो है उनका वर्गीकरण किया गया है, ठीक है। तो ये कितने प्रकार के हैं, पांच प्रकार के हैं। क्यों? क्योंकि जो महाभूत है वह भी पांच प्रकार के हैं, ओके। तो सबसे पहला जो है वो पृथ्वी वाला है, मतलब कि पार्थिव द्रव्य है ना। पृथ्वी महाभूत के अधिक्य से जो द्रव्य उत्पन्न होता है वह है पार्थिव द्रव्य, है ना। तो उसमें भूताधिक्य क्या होगा, पृथ्वी महाभूत होगा। इंद्रियार्थ क्या है, गंध है, है ना। जो पृथ्वी का इंद्रियार्थ क्या है, इंद्रिय क्या लगता है उसमें, तो गंध है, है ना। फिर गुण क्या है, पृथ्वी महाभूत के जो गुण है जैसे कि गुरु, स्थूल, स्थिर, सांद्र, मंद, कठिन, खर, विशद, यह सब सभी जो इसके गुण है। फिर रस जो है मधुर, अल्प कषाय, और विपाक इसका गुरु है। कर्म जो है वो कौन-कौन से करता है, तो मतलब जो पार्थिव द्रव्य का जब हम इसका उपयोग करते हैं, इसका हम जब सेवन करते हैं, तो ये कैसे हमारे शरीर में कर्म करता है, कार्य करता है, है ना। तो कैसे करता है, तो वो बल निर्मित करता है, स्थौल्य, स्थैर्य, गौरव, ये सभी चीज़ जो है इसके पार्थिव द्रव्य के क्या है, कर्म है। उसमें कौन-कौन से द्रव्य आ जाएंगे, तो शतावरी, शीशम्पा, ये सभी जो है याद रखो अच्छे से, ठीक है। फिर दूसरा क्या है, आप्य। हम्म? दूसरा क्या है, आप्य। तो इसमें भूताधिक्य क्या है, जल महाभूत है ना। जल महाभूत से प्रधान, प्रधानता से जो द्रव्य की उत्पत्ति होती है उससे आप्य द्रव्य कहते हैं, है ना। इंद्रियार्थ कौन सा है इसमें, तो रस है। गुण, गुण जो जल महाभूत के जो गुण इसमें आते हैं वही गुण इसमें आप्य में आएंगे। कौन कौन से है वो, तो द्रव, स्निग्ध, शीत, मंद, गुरु, सांद्र, पिच्छिल, मृदु, ठीक है। फिर इसका रस कौन सा रहेगा? मधुर, अल्पकषाय, अम्ल व लवण, ओके। विपाक इसका गुरु है, कर्म, अब कर्म, ठीक है। तो तुम्हारा जो अपना जो जल महाभूत है उसके जो जो कर्म है, उसके जो जो कार्य है, वही कार्य कौन करेगा? आप्य, आप्य पदार्थ करेंगे, है ना। तो वो क्या करेंगे? क्लेदन का काम करेंगे, बंधन का जोड़ने का काम करेंगे, मार्दव, अधोगमन, स्नेहन, है ना। तो ये सभी जो है ये आप्य पदार्थ करेंगे, आप्य द्रव्य करेंगे। इसमें द्रव्य कौन कौन से आ जाएंगे? तो जल, क्षीर, इक्षुरस, कमल, ये सभी जो इसमें द्रव्य आ जाएंगे। फिर तीसरा है आग्नेय। आग्नेय द्रव्य जो है इसका भूताधिक्य क्या है? अग्नि महाभूत, है ना। इसका भूताधिक्य अग्नि महाभूत है। फिर इंद्रियार्थ, इंद्रियार्थ रूप है, क्योंकि हम अपनी आंखों से अपने जो नेत्र रहती है उससे हम क्या देखते हैं? रूप को देखते हैं, है ना। इंद्रिय हमारी नेत्र है, है ना, और इंद्रियार्थ क्या हो जाएगा? रूप हो जाएगा, है ना। फिर उसके बाद गुण, गुण क्या है? लघु, उष्ण, रुक्ष, तीक्ष्ण, विशद, खर, सूक्ष्म। तो जो अग्नि महाभूत के जो गुण है वही उसमें आ जाएंगे आग्नेय पदार्थ में। रस मुख्यतः इसमें कटु है, किंचित अम्ल व लवण। विपाक लघु और कर्म, कर्म जो अग्नि महाभूत के कौन कौन से? दाह निर्मिति, है ना, दाह निर्मिति करती है, है ना। फिर कांति, कांति प्रभा, कांति जो है उसको उत्पन्न करती है। पचन की क्रिया हमारी बहुत अच्छी रहती है, है ना, अग्नेय पदार्थ से। और विद्रधि जैसे जो है उसका धारण करना, हम्म, और ऊर्ध्वगमन, तो ये सभी चीज़ जो है ये अग्नेय पदार्थ जो है उसके कर्म है, ओके। फिर उसके बाद इसमें द्रव्य कौन कौन से आ जाएंगे? तो चित्रक है, लंका, हिंगू, मरीच, राजिका, सुंठी, वचा इत्यादि, ओके। फिर उसके बाद चौथा है वायव्य, मतलब कि वायु महाभूत का इसमें अधिक्य रहता है। इंद्रियार्थ इसमें स्पर्श है, गुण जो वायु के गुण है वही उसमें आ जाएंगे। गुण कौन कौन से? रुक्ष, लघु, शीत, विशद, खर, सूक्ष्म। रस मुख्यतः कषाय, याद रखो कषाय है मुख्यतः, और अल्पतिक्त रस है, अल्पतिक्त और मुख्य जो है वह कषाय है। विपाक इसका लघु है और ये कर्म क्या करता है? तो हर एक कार्य जो है वो वायु के इससे ही होता है, वायु के बिना कोई भी कार्य नहीं होता हमारे शरीर में, है ना। तो चल चल की जो गति रहती है, चलायमान गति रहती है वायु महाभूत में, है ना। तो शरीर की रुक्षता, लघुता, विचारणा, हम्म, आशुकारी, ऊर्ध्वगमन, ठीक है। तो ये सभी चीज़ जो ये क्या करता है? वायु महाभूत करता है, वायव्य द्रव्य करते हैं। द्रव्य कौन कौन से आ जाएंगे इसमें? तो लोध्र, उदम्बर, वट, खदीर, कदम इत्यादि, ओके। फिर आकाशीय द्रव्य, तो आकाशीय द्रव्य में ऑब्वियसली इसका आकाशीय द्रव्य है तो आकाश महाभूत से इसकी भूताधिक्य है। इंद्रिय, इंद्रियार्थ इसमें कौन सा है? शब्द है, है ना। कर्णेंद्रिय इसमें इंद्रिय है, ओके। हम्म। फिर इसमें गुण कौन सा है? तो लघु, श्लक्षण, सूक्ष्म, मृदु, विशद व विविक्त। ओके, फिर उसमें रक्त जो है वो अव्यक्त है, बताया नहीं, ठीक है। फिर विपाक जो है वह लघु, सुश्रुत जी ने बोले हैं कि लघु है। ओके, आकाशीय का विपाक। कर्म, अब कर्म किसके अकॉर्डिंग होंगे? तो आकाश महाभूत के जो कर्म है वही इसमें देखा जाएगा। तो शरीर में क्या करना, मार्दव करना, हल्के पना लाना, हल्का पना लाना शरीर में। विवरण, विवरण मतलब कि दोष को और मल को अलग करना, ठीक है। तो विवरण उत्पन्न करना यह भी इसका कर्म है। इसमें द्रव्य कौन कौन से आ जाएंगे? तो लाजा, कटुतुम्बी, तंबूर फूल, ये सभी जो है द्रव्य, इसको एक बार याद रख लेना अच्छे से, ठीक है। ये एग्जाम में पूछा जाता है कि जो पा मतलब जो द्रव्य है उसका वर्गीकरण में पूछा जाएगा आपको। ओके, ठीक है। इसके बाद हम योनि भेद से द्रव्य का वर्गीकरण देखेंगे, ठीक है। तो योनि भेद से सृष्टि के कार्य द्रव्य के तीन मुख्य प्रकार पड़ते हैं, ठीक है। कौन कौन से? तो जांगम, औद्भिद व पार्थिव, ठीक है। जांगम, औद्भिद और पार्थिव, ये ये इंपॉर्टेंट है, याद रखो अच्छे से कि योनि भेद से द्रव्य के वर्गीकरण में तीन आएंगे, कौन कौन से? जांगम, औद्भिद और पार्थिव। हम्म जांगम मतलब क्या? तो जो हालचाल करने वाले जो प्राणी वगैरह जो रहते हैं उससे उत्पन्न हुए वाले जो द्रव्य रहते हैं उसी को हम जांगम द्रव्य कहते हैं। मतलब कि प्राणी से प्राप्त होने वाले द्रव्य, ठीक है, उन्हें प्राणीज भी कहा जाता है, ये याद रखो, है ना। क्या उसे प्राणीज भी कहा जाता है? ये जांगम द्रव्य को प्राणीज द्रव्य भी कहा जाता है, है ना। ऐसा कभी कभार एमसीक्यूज में पूछा जाएगा कौन से इसको प्राणीज कहते हैं, तो जांगम को कहते हैं। ओके, ठीक है। तो जांगम के प्रकार कौन कौन से हैं? तो इसके चार प्रकार हैं, जरायुज, अंडज, जरायुज, अंडज, स्वेदज और उद्भिज। ऐसे इसके कितने प्रकार हैं? चार प्रकार हैं। अब हम जरायुज के बारे में देखेंगे तो जरायु मतलब कि अपरा, प्लेसेंटा से निर्माण होने वाले जो द्रव, जो आ, ये रहते हैं, है ना, जरायु मतलब कि प्लेसेंटा से निर्माण होने वाले जो रहते हैं, जैसे कि आ, गाय हो गया, भैंस हो गया इत्यादि पशु और मनुष्य, मनुष्य, ठीक है। तो ये क्या हो गया? जरायु हो गया, जरायु द्रव्य। फिर उसके बाद अंडज, अंडज मतलब कि अंडे से निर्माण होने वाले, ठीक है, जैसे कि विविध अलग मतलब पक्षी जो है उनके अंडे से वो निकलते हैं ना, है ना, कोई सांप वगैरह जो है वो अंडज हो गया, है ना, तो ये सभी जो है अंडज हो जाएंगे। ओके, फिर उसके बाद स्वेदज, स्वेदज मतलब कि स्वेद से उत्पन्न होने वाले जो प्राणी रहते हैं उनको हम स्वेदज कहेंगे, ठीक है। उसमें सूक्ष्म कृमि, कीटक वगैरह, है ना, जो दलदली में रहते हैं, जो जो दलदली में रहते हैं और वहाँ से जो उत्पन्न होते हैं, स्वेद से उत्पन्न होते हैं कीटाणु, उसे हम स्वेदज कहेंगे, ठीक है।
फिर उद्बीज मतलब कि ज़मीन से ऊपर आने वाले, ठीक है, इंद्रगोप, बेड़ुक वगैरह जो रहते हैं वो अनुकूल काल में ज़मीन पर ही रहते हैं, है ना, और प्रतिकूल काल में ज़मीन से वह खुद को बाहर निकाल लेते हैं, मतलब कि हिबरनी hibernation process, okay, hibernation process, उसी को हम क्या कहेंगे, उद्बीज कहेंगे, ओके। तो ये किसके थे, हमने क्या देखे ये कि जंगम द्रव्य जो है इसका वर्गीकरण देखे, ठीक है, उसके सब प्रकार थे वो। हम्म। फिर औद्भिद द्रव्य, तो औद्भिद द्रव्य कौन कौन से हो जाएंगे कि ज़मीन से ऊपर उगने वाले औद्भिद द्रव्य, मतलब कि ज़मीन से जो ऊपर उगते, जैसे कि कोई वृक्ष हो गया है ना, तो उस वो सभी जो है इस वर्ग में आ जाते हैं औद्भिद द्रव्य में। तो उसमें कौन कौन से हैं, तीन हैं, वनस्पति, वानस्पतिया और विरुद्ध। वनस्पति जो है इसमें फूल नहीं दिखते हैं, केवल फल ही दिखते हैं। वानस्पतीय में फूल और फल जो है वो स्पष्ट रूप से दिखते हैं। और विरुद्ध में जैसे गुड़ुची है, गुंजा है, ऐसे द्रव्यों का उसमें समावेश रहता है, ठीक है। अब तीसरा जो है वो हमने योनि वेद से वर्गीकरण में तीसरा क्या देखे थे, पार्थिव द्रव्य देखे थे। तो पार्थिव द्रव्य मतलब कि जमीन में, मतलब भूगर्भ या खदान में मिलने वाले जो द्रव्य रहते हैं उससे हम क्या कहते हैं, पार्थिव द्रव्य कहते हैं। जैसे कि सोना है, नाग, वंग धातु, ताम्र, लोह, ये सभी जो है ये क्या है, पार्थिव द्रव्य है, ठीक है। फिर उसके बाद प्रयोग भेद से हम द्रव्य का वर्गीकरण देखेंगे। तो प्रयोग भेद मतलब कि उस द्रव्य का हम प्रयोग किस तरीके से कर रहे हैं, हम उसका प्रयोग औषध के तौर पर कर रहे हैं कि आहार के तौर पर कर रहे हैं ना, तो उसके अकॉर्डिंग भी उसका वर्गीकरण बताया, वर्गीकरण बताया है द्रव्य का। तो प्रयोग भेद से मतलब कि द्रव्य का किस कारण के लिए उपयोग किया गया है, उसके दो वर्गीकरण, दो प्रकार है, कौन कौन से, औषध द्रव्य और आहार द्रव्य। तो औषध द्रव्य मतलब कि व्याधि चिकित्सा में उपयोग की जानकारी वाले द्रव्य, ठीक है। यह वीर्य प्रधान रहते हैं, इन, इनकी जो है शरीर दोषादि पर कार्य करने की शक्ति जो है वह उनमें होती है, मतलब कि शरीर के जो दोष रहते हैं वात पित्त कफ, उसमें वह कार्य करते हैं। अगर वो बढ़ते हैं, मतलब कि यदि कोई दोष का कोपन होता है, शमन होता है, तो उसको वह समस्थिति में लाते हैं। तो ऐसे द्रव्यों को हम क्या कहेंगे, औषध द्रव्य कहेंगे, ठीक है। तो हमने क्या बोले, उसमें वीर्य प्रधान रहता है। तो वीर्य भेद से औषधि द्रव्य जो है वह तीन प्रकार के हो गए, एक है तीक्ष्ण वीर्य, दूसरा है मध्य वीर्य, तीसरा है मृदु वीर्य, ठीक है। तो तीक्ष्ण वीर्य में अतिशय उष्ण वाले जो द्रव्य रहते हैं, जैसे कि सुंठ है, चित्रक है, पिंपड़ी है, ठीक है। तो ये तीक्ष्ण द्रव्य हो गया, मतलब कि बहुत ज़्यादा उष्ण रहते हैं ये। फिर मध्य वीर्य वाले मतलब कि बिल्व, अग्निमंथ। फिर मृदु वीर्य वाले मतलब आमलकी, गुड़ुची जैसे सौम्य द्रव्य। फिर दूसरा हमने क्या बताया थे, आहार द्रव्य, मतलब कि आहार द्रव्य मतलब कि स्वस्थ टिकने के लिए जो हम रोज़ के खाने में उपयोग करते हैं वो वाले द्रव्यों को हम आहार द्रव्य कहेंगे। जैसे कि क्या, गोधूम, शाली, दुग्ध इत्यादि द्रव्य जो यह रस प्रधान रहते हैं, इनमें सभी रसों का समावेश रहता है, इसलिए हम अपने आहार में इनको लेते हैं, ठीक है। तो ये होगा आहार द्रव्य। तो हमने क्या देखे, प्रयोग भेद से आहार का द्रव्य का वर्गीकरण देखे। तो आज के लेक्चर में हमने क्या देखे, सबसे पहले तो हमने द्रव्य जो है उसका वर्गीकरण उत्पत्ति भेद से देखे, ठीक है। उसमें कौन कौन सा देखे, पार्थिव, आप्य, आग्नेय, वायव्य, आकाशीय, है ना। फिर उसके बाद हमने योनि भेद से द्रव्य का वर्गीकरण देखे, तो उसमें कौन कौन सा देखे, जांगम, औद्भिद और पार्थिव, है ना। फिर उसके बाद हमने क्या देखे कि प्रयोग भेद से द्रव्य का वर्गीकरण। तो प्रयोग भेद से द्रव्य का वर्गीकरण में कौन कौन से आ जाएंगे, औषध द्रव्य और आहार द्रव्य, ठीक है। अब अगले लेक्चर में हम देखेंगे गुण। गुण मतलब क्या होता है, ठीक है, गुण के आध्यात्मिक गुण, ये सभी इनके बारे, इन सभी चीज़ के बारे में हम अगले लेक्चर में देखेंगे, ठीक है। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ठीक है। Okay, thank you.